रूस और यूक्रेन की जंग 22 महीने से लगातार जारी है। इस दौरान शुक्रवार को रूस ने यूक्रेन पर एक दिन का सबसे बड़ा हमला किया है। रिपोर्ट के मुताबिक रूस ने यूक्रेन के तीन शहरों पर 24 घंटों में 122 मिसाइलें दागी है। इनमें 20 लोगों के मारे जाने की पुष्टि हो चुकी है। इस बीच यूक्रेनी सेना के एक अधिकारी ने कहा कि हम जानते हैं कि रूस की तरफ से साल के आखिर में कोई बड़ा हमला हो सकता है। हालांकि ये इस पैमाने पर होगा कि हमने सोचा नहीं था। अब हमारी सेना इसका मुंहतोड़ जवाब देगी और इसी अंदाज में देगी।